Guys, welcome to my YouTube channel Namaste History. आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक बहुत ही important topic that is national emergency. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं national emergency article 352 of the Indian constitution. अब देखो, सबसे पहले बहुत ही आराम से पढ़ना है, भले ही हमारे 10 मिनट ख़राब हो जाएं, आप जैसा भी उचित समझे, लेकिन हाँ इसको बहुत धीरे धीरे पढ़ाऊंगा मैं। इमरजेंसी प्रोविजंस पहली बात तो पार्ट नंबर 18 में गिवन है। पहली इंपॉर्टेंट बात यही है कि इमरजेंसी प्रोविजन पार्ट नंबर 18 में गिवन है और आर्टिकल 352 से आर्टिकल 360 तक गिवन है। आर्टिकल 352 से आर्टिकल नंबर 360 तक गिवन है। These provisions enable the central government to meet any abnormal situation. ठीक है, तो पार्ट नंबर याद हुआ, सबसे पहले पार्ट नंबर 18 है, आर्टिकल 352 से 360 तक गिवन है। ठीक है, कोई डाउट? अब इसका सोर्स कहाँ से लिया गया, हमने इमरजेंसी प्रोविजंस कहाँ से लिए, तो हमने इमरजेंसी प्रोविजन वाइमार कॉन्स्टिट्यूशन से लिए हैं। ठीक है, वाइमार मतलब जर्मनी, जर्मनी कॉन्स्टिट्यूशन से लिए हैं इमरजेंसी प्रोविजंस। ठीक है, अब देखो तीन तरीके से हमारी इमरजेंसी के प्रोविजंस हैं। अगर आप देखो यहाँ पे तो national emergency given under article number 352, state emergency article 356 and financial emergency article number 360। तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। नेशनल इमरजेंसी आपकी आर्टिकल 352 में है। स्टेट इमरजेंसी को हम प्रेसिडेंट रूल भी बोलते हैं और कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी भी बोलते हैं। ये किस में गिवन है? आर्टिकल 356। और financial emergency given under article number 360, again very important. ठीक, तीनों इमरजेंसी हो गई याद। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम आज की वीडियो में देखेंगे सिर्फ national emergency comes under article number 352। तो नेशनल इमरजेंसी हमारी किस में आती है? आर्टिकल नंबर 352। और कौन डिक्लेयर करता है? President can declare a national emergency when the security of India और ए पार्ट ऑफ इट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या किसी पार्ट पे भी इमरजेंसी लगा सकते हैं? हाँ, नेशनल इमरजेंसी भारत के किसी पार्ट पे भी लगाई जा सकती है। और ये हमारे तीन आर्टिकल 352 में तीन चीज़ें डिफाइन करी गई हैं, वॉर, एक्सटर्नल एग्रेशन और आर्म्ड रिबेलियन। ये तीनों फैक्टर्स में से किसी की भी वजह से हमारी क्या हो सकती है? नेशनल इमरजेंसी लगाई जा सकती है। वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन अगर है तो उसे हम बोलते हैं एक्सटर्नल इमरजेंसी। वॉर मतलब लड़ाई हो रही है, एक्सटर्नल एग्रेशन मतलब कि कोई एक देश ज़बरदस्ती लड़ रहा है और हम अभी चुप बैठे, ठीक है, that is external aggression. और अगर आर्मी विद्रोह कर दे, आर्म्ड रिबेलियन हो जाए, तो उसे क्या बोलते हैं? INTERNAL EMERGENCY। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो हमारे भैया तीन फैक्टर कौन-कौन से बताए गए हैं? एक तो बताया गया है आपका वॉर, एक बताया गया है एक्सटर्नल एग्रेशन, एक बताया गया है आर्म्ड रिबेलियन। आप समझ ही रहे हो, सब लोग नाम से क्लियर है कि अगर वॉर हो रहा है या एक्सटर्नल एग्रेशन है तो वो एक्सटर्नल EMERGENCY होगी। अगर वॉर नहीं हो रहा है तो वो क्या होगी? इंटरनल EMERGENCY, जिसे हम क्या बोलेंगे? आर्म्ड रिबेलियन, आर्मी विद्रोह कर दे अगर, ठीक है। तो इन तीन कंडीशनों में हम क्या लगा सकते हैं? NATIONAL EMERGENCY under ARTICLE number 352। अब देखो, सबसे पहले देखो आर्म्ड रिबेलियन से पहले क्या था? आर्म्ड रिबेलियन से पहले हम बोलते थे इंटरनल डिस्टर्बेंस, जिसकी वजह से इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने 75 में EMERGENCY लगाई थी, इंटरनल डिस्टर्बेंस की वजह से। ये टर्म अब हटा दिया गया, ये टर्म हटा दिया गया, किससे हटा दिया गया? ठीक है, ये टर्म हटा दिया गया फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978। ठीक है, एक बात जहन में उतार लो, ARTICLE नंबर 352 के अंदर 99% जो भी अमेंडमेंट है वो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से हुए हैं, क्योंकि ये, ये काफ़ी चीज़ें इसमें सही करी गई थी। तो EMERGENCY के बाद जब चीज़ें सही करी गई तो सारे के सारे अमेंडमेंट फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 से हुए, 99%। ठीक है, और एक अमेंडमेंट बस ये 42 वाला इसमें आता है कि क्या NATIONAL EMERGENCY हम पूरी कंट्री पे लगाएँ या उसे किसी पार्ट पे लगा दें। तो भैया आप चाहे पूरी कंट्री पे लगाओ, चाहे आप किसी पार्ट पे भी आप NATIONAL EMERGENCY लगा सकते हो बाई फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के तहत। ठीक है, आप NATIONAL EMERGENCY पूरे भारत पे लगा सकते हो या उसे किसी पार्ट पे लगा सकते हो बाई फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के तहत। वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अब देखो NATIONAL EMERGENCY का प्रोसेस क्या है, कैसे हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो अगर NATIONAL EMERGENCY लानी है तो भैया सबसे पहले एक रिटन रिकमेंडेशन चाहिए फ्रॉम द कैबिनेट। पहले ऐसा नहीं था, तो ये भी लाया गया किससे, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 से लाया गया। तो सबसे पहले कैबिनेट से एक रिटन रिकमेंडेशन जाएगी किसके पास, प्रेसिडेंट के पास, और प्रेसिडेंट प्रोक्लेम कर देगा हाँ भाई EMERGENCY लगा दो। लेकिन इसके प्रोक्लेम करने के तुरंत बाद पार्लियामेंट से भी अप्रूवल की जरूरत है, वो भी दोनों हाउसेस के, लोकसभा और राज्यसभा दोनों हाउसेस इसको अप्रूव करेंगे। अप्रूव करने के कितने महीने, अभी हम आगे पढ़ेंगे, अभी आप बस इतना समझ लो कि हमने सबसे पहले क्या करा है कि NATIONAL EMERGENCY हमने कैसे डिक्लेयर करी है। सबसे पहले एक कैबिनेट से वो जाएगी, रिकमेंडेशन जाएगी किसके पास, प्रेसिडेंट के पास जाएगी। अभी इतना ध्यान रखना बस, प्रेसिडेंट के पास रिकमेंडेशन चली गई, ठीक है। और ये रिटर्न रिकमेंडेशन का अमेंडमेंट कहाँ से लाए, 44 से। ये अभी हम बाद में पढ़ेंगे 38, ठीक है। तो अभी कैबिनेट से किसके पास चली गई है, प्रेसिडेंट के पास रिटर्न रिकमेंडेशन चली गई है।
अब जैसे ही कैबिनेट के पास से प्रेसिडेंट के पास गई तो प्रेसिडेंट ने सीधे प्रोक्लेम कर दिया, और ये जो प्रोक्लेमेशन है ये दोनों हाउसेस से पास होना चाहिए within one month from the date of its issue. दोनों हाउसेस से पास होना चाहिए एक महीने के अंदर अंदर from the date of its issue. और ये एक महीने का टाइम किससे आया? ये अगेन 44 से आया। तो भैया सबसे पहले कैबिनेट से प्रेसिडेंट के पास गई, प्रेसिडेंट ने पार्लियामेंट को भेजी, और पार्लियामेंट के दोनों लोकसभा और राज्यसभा इसे स्पेशल मेजोरिटी से पास करेंगे तब ये पास होगी, और एक महीने के अंदर ये काम करना है। ठीक है, इतना समझ में आया? अगर अभी अभी इस पैरा को छोड़ दो, अगर इमरजेंसी अप्रूव हो जाती है बोथ दी हाउसेस से तो इमरजेंसी कंटिन्यू रहेगी कब तक? छः महीने तक। और ये एक्सटेंड हो सकती है कब तक? इनडेफिनेट पीरियड तक। कब तक एक्सटेंड हो सकती है? इनडेफिनेट पीरियड तक। और लेकिन हर छः छः महीने पे पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो भैया समझ में आया प्रोसेस क्या है? ठीक है, समझ में आ गई ये चीज़ें। तो ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले प्रोसेस के लिए एक रिटर्न रिकमेंडेशन जाएगी कहाँ से? कैबिनेट से। कैबिनेट से कहाँ जाएगी? प्रेसिडेंट के पास। प्रेसिडेंट कह देगा हाँ इमरजेंसी लगा दो, लेकिन वो उसी दिन पार्लियामेंट से भी पास होनी जरूरी है, और वो भी दोनों हाउसेस, लोकसभा प्लस राज्यसभा, और वो भी स्पेशल मेजॉरिटी से पास होनी जरूरी है। जब स्पेशल मेजॉरिटी से पास हो जाएगी एक महीने के अंदर अंदर, एक महीने के अंदर अंदर अगर ये पास हो गई तो इमरजेंसी लग जाएगी छः महीने के लिए। और छः महीने के लिए जब इमरजेंसी लग जाएगी तो फिर अगली बार जब आपको लगानी होगी तो फिर आपको छः महीने की परमिशन लेनी पड़ेगी, और ये एक्सटेंड हो सकती है इनफाइनाइट, इनफाइनाइट टाइम तक ये आपकी चल सकती है NATIONAL EMERGENCY। समझ में आ गया पूरा प्रोसेस कि किस तरीके से NATIONAL EMERGENCY हम लगाते हैं अपने देश के अंदर। ठीक है, अब देखो एक चीज़ और थी कि thirty eighth amendment act of 1975, जब ये वाली बात आती तो इससे पहले भैया पॉलिटी की कंप्लीट सीरीज अपलोड है, आप देखना। तो उसमें मैंने बताया कि थर्टी एट्थ अमेंडमेंट एक्ट 1975 में NATIONAL EMERGENCY judicial review के अंतर्गत नहीं आती, ऐसा पहले बताया गया था। लेकिन फाइनली फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से ये प्रोसेस भी हटा दिया गया और NATIONAL EMERGENCY आपकी क्या कहते हैं जुडिशियल परव्यू के अंदर आने लगी। किससे? फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से। क्लियर हुआ? अब बस इसमें एक, एक ही जो पैरा मैंने छोड़ा था ना, ये देख लो, इसमें क्या है कि जैसे इमरजेंसी को प्रोक्लेम कर दिया गया है, ठीक है, और उस समय क्या हो गया, लोकसभा डिसॉल्व हो गई, तो क्या होगा, if the proclamation of emergency is issued at a time when the Lok Sabha has been dissolved और the dissolution takes place during the period of 1 month, या फिर अप्रूवल चल रहा था और एक महीने फिर डिसॉल्व हो गई, विदाउट अप्रूविंग, प्रोक्लेमेशन अप्रूव नहीं हो पाया पर ये डिसॉल्व हो गई, तब प्रोक्लेमेशन सर्वाइव करेगा until 30 days from the first sitting of the Lok Sabha. तो भैया प्रोक्लेमेशन कब तक सर्वाइव करेगा? Until 30 days from the first sitting of Lok Sabha after its reconstitution. तो भैया एंड प्रोवाइड द, हाँ, तो क्या होगा कि जो प्रोक्लेमेशन है वो कब तक रहेगा? 30 दिन तक from the first sitting of the Lok Sabha. फिर लोकसभा दोबारा से आएगी, जब लोकसभा दोबारा से आ गई तो भैया वो प्रोक्लेमेशन उसके बाद 30 दिन तक रहेगा, उसके बाद उसे फाइनली अप्रूवल मिल जाएगा। ठीक है, अब देखो आगे चलते हैं। प्रोक्लेमेशन हटाएँगे, इमरजेंसी हटे कैसे? प्रेसिडेंट। एक तो पॉइंट याद कर लो, चाहे NATIONAL EMERGENCY हो, चाहे स्टेट EMERGENCY हो, चाहे फाइनेंस, तीनों को प्रेसिडेंट हटा देता है, अपनी इच्छा से हटा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दस NATIONAL EMERGENCY में एक चीज लगती है कि कभी-कभी इमरजेंसी मस्ट बी रिवोक्ड। देखो एक तो प्रेसिडेंट ने हटा दिया, कोई बात नहीं, लेकिन एक प्रोसेस और भी है कि अगर लोकसभा रिजोल्यूशन पास करे सिंपल मेजोरिटी से तो भी ये आपका हट सकती है, सिर्फ और सिर्फ लोकसभा, ओनली लोकसभा, ठीक है, तो भी ये हट सकती है। तो रिवोकेशन अगर आप नेशनल का देखो, चाहे स्टेट का देखो, चाहे फाइनेंशियल का देखो, तीनों में क्या होगा? तीनों में एक ही चीज होगी कि प्रेसिडेंट हटा सकता है। लेकिन बस NATIONAL EMERGENCY में एक चीज और लग जाती है कि लोकसभा भी हटा सकती है, लेकिन बाई सिंपल मेजोरिटी। देखो क्या होता है, forty fourth amendment act 1978, one tenth of the total number of member of the Lok Sabha written notice देंगे स्पीकर को या प्रेसिडेंट को। स्पेशल सिटिंग होगी within 14 days for the purpose of considering a resolution disapproving. तो देखो डिसअप्रूवल के लिए लोकसभा से हमें क्या चाहिए? For disapproval only Lok Sabha is required, for disapproval only Lok Sabha is required, but for approval both the house is required. ठीक है, अब हटाने के लिए तो लोग देखो, हटाने के एक प्रोसेस तो मैंने क्या बताया कि नेशनल, स्टेट और फाइनेंशियल में प्रेसिडेंट हटा देता है, लेकिन NATIONAL EMERGENCY में एक क्लॉज और है कि लोकसभा भी सिंपल मेजोरिटी से इसको हटा सकती है। ठीक है, और लगाने के लिए तो हम सबको पता ही है, for disapproval only simple majority, but approve जब करेंगे, सेकंड पॉइंट देखेंगे, but when approved special majority is required. NATIONAL EMERGENCY के केस में ही सिर्फ और सिर्फ स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होती है। क्लियर हो गया ये? क्या फंडामेंटल राइट पे NATIONAL EMERGENCY का इफेक्ट पड़ता है? भैया बिल्कुल पड़ता है। आर्टिकल 358 और 359 मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका हूं, प्लीज प्रीवियस वीडियोस देखना तो उसमें आपको समझ में आएगा। तो भैया इसका बहुत बुरा इफेक्ट होता है किस पे? आपके NATIONAL EMERGENCY पे। आर्टिकल 358 और 359 का कंप्लीट इफेक्ट होता है किस पे? NATIONAL EMERGENCY पे।
Article 358 क्या बोलता है, जब NATIONAL EMERGENCY होती है तो छह फंडामेंटल राइट जो होते हैं अंडर आर्टिकल 19 वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाते हैं, ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाते हैं। और forty fourth amendment act laid down the article 19 can only be suspended कब होगा, जब वॉर या एक्सटर्नल एग्रेशन की सिचुएशन होगी। तो हम क्या कह सकते हैं कि आर्टिकल 358 में जो आर्टिकल नंबर 19 के सारे राइट हैं वो सस्पेंड हो जाते हैं during the emergency provisions, during the NATIONAL EMERGENCY, only NATIONAL EMERGENCY, ठीक है। और, और आर्टिकल नंबर अगर हम इसकी बात करते हैं आपके 19 की, तो सिर्फ और सिर्फ वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन का केस है तभी सस्पेंड होगा। अगर आर्म रिवेलियन है तो सस्पेंड नहीं होगा। मतलब कि अगर आर्टिकल 19 सस्पेंड होगा तो सिर्फ एक्सटर्नल इमरजेंसी के केस में सस्पेंड होगा, बस। ये हो गया आर्टिकल नंबर 358। आर्टिकल नंबर 359 क्या बोलता है? ये बोलता है कि president is authorised to suspend by order the right to move any court for the enforcement of fundamental right during a NATIONAL EMERGENCY. देखो फंडामेंटल राइट का इफेक्ट जो है ना सिर्फ और सिर्फ NATIONAL EMERGENCY केस में होता है। तो भैया 359 क्या बोलता है कि प्रेसिडेंट आपको एक ऑर्डर पास कर देगा कि आप अपने, अ, क्या कहते हैं इसको, अ, फंडामेंटल राइट्स को बचाने के लिए आप कोर्ट नहीं जा सकते। That is article 358 and article 359। Okay, parliament empower हो जाती है, parliament become empower to make laws on any subject mentioned in the state list, सबको ही पता है। If the parliament is not in session, the laws made on state subject by the parliament become inoperative 6 months after the emergency has ceased to be in operation. जैसी इमरजेंसी खत्म हुई उसके 6 महीने तक चलेगा और फिर वो क्या हो जाएगा, फिर वो लॉ खत्म हो जाएगा। तो ये पॉइंट ध्यान रखना भैया, 6 मंथ तक है। अब लोकसभा की effect on the life of Lok Sabha and the state assembly. जब प्रोक्लेमेशन और NATIONAL EMERGENCY होती है तो लाइफ लोकसभा का जो नॉर्मल टेन्योर है उसे 1 साल के लिए बढ़ा दिया जाता है, क्योंकि ध्यान रखना है चाहे लोकसभा का हो चाहे स्टेट असेंबली का हो, उसको 1 साल के लिए आगे बढ़ा दिया जाता है beyond the normal term for 1 year at a time. However, this extension cannot continue beyond a period of 6 months after the emergency has ceased to operate. अब जब इमरजेंसी खत्म हो गई तो उसके 6 महीने तक रहेगा ये प्रोविजन, फिर ये भी खत्म हो जाएगा। तो नॉर्मल टर्म आपसे पूछा जाए लोकसभा और राज्यसभा का ब-, लोकसभा और स्टेट असेंबली का बढ़ता है तो भैया एक एक साल दोनों का बढ़ता है, ठीक है। लेजिस्लेटिव, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली देखोगे तब भी 1 ईयर है और लोकसभा में देखोगे तब भी 1 ईयर है, दोनों में एक एक साल के लिए टेन्योर बढ़ जाता है। अब अगर आप देखें इमरजेंसी कब कब लगाई गई, तो एक तो सन 62 में लगाई गई, एक 71 में लगाई गई, एक 75 में लगाई गई। तो 62 में कब लगाई गई? On account of Chinese aggression. सन 62 की जब लड़ाई हुई थी इंडो, इंडो चाइना नेफा मतलब अरुणाचल प्रदेश के आसपास के एरिया में, तब ये इमरजेंसी लगाई गई थी और 68 तक लगी रही थी इमरजेंसी। इसी वजह से हमें फ्रेश प्रोक्लेमेशन की जरूरत नहीं पड़ी। जब पाकिस्तान से युद्ध हुआ था 65 में तो हमने नहीं लगाई थी क्योंकि वो पुरानी ही इमरजेंसी चलती चली आ रही थी।
ठीक है। 71 में फिर हमने NATIONAL EMERGENCY लगाई जब पाकिस्तान से हमारा युद्ध हुआ था, बांग्लादेश जब बना था। और लास्ट वन अगर आप देखोगे, even when the emergency was in operation, जो थर्ड प्रोक्लेमेशन NATIONAL EMERGENCY का वाज मेड इन जून 75 ड्यू टू इंटरनल डिस्टर्बेंस। ये इमरजेंसी इंदिरा गांधी गवर्नमेंट टाइम पे लगी थी इंटरनल डिस्टर्बेंस की वजह से, ठीक, ध्यान रहेगा ये। तो हमें तीनों इमरजेंसी याद रखनी है, 62, 71 और 75। देखो 62 और 71 तो वॉर की वजह से लगी थी, एक्सटर्नल थी, 75 आपकी इंटरनल थी, जो लास्ट वाली इमरजेंसी थी। अब बोथ दी सेकेंड, दूसरी और तीसरी प्रोक्लेमेशन कब खत्म हुई थी? 77 में। 71 और 75 की सबको पता होना चाहिए 77 में, और 62 की कब खत्म हुई थी? 68 में। तो आपको आई होप NATIONAL EMERGENCY बहुत अच्छे समझ में आया होगा। सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और कुछ नहीं है इसमें, फालतू की कोई भी डिटेल नहीं है। Okay, thank you very much.